नौकरी से लेकर महबत तक जीवन के हर छेत्र में सफलता के लिए राशी के अनुसार बताए गए हैं ये जोतिसे उपाए जोतिस के अनुसार कुल बारा राशियां होती हैं और हर राशी का अपना स्वामी गरह होता है मेश राशी का स्वामी मंगल है, मित्तुन और कन्या राशी का स्वामी बुद्ध है, कर्क का स्वामी चंद्रमा और सिंह का राशी स्वामी सूरिय है धनुमीन राशी का स्वामी गुरू है, मकर और कुम्ब के स्वामी सनी है रासे श्वामी के अनुसार कुछ उपाय करके आप जीवन के हर छेतर में सफलता हांसिल कर सकते हैं मेश राशी मंगल आपके श्वामी है उपाय के लिए आपको सिविलिंग पर लाल फूल अरप्रित करने चाहिए और भगवान हनुमान की विशेश पूजा करने से भी आपको लाब मिलेगा विरिश आपके श्वामी शुक्र है इसलिए आपको शुक्र को मजबूत करने के लिए विशेश पूजा करनी चाहिए इसके लिए शिविलिंग पर हर सुक्रवार दूद अरपित करे इससे जीवन में आ रही बादाएं दूर होने लगेगी मिथुन आपको बुद्ध घरे के निमित विशेश पूजा करनी चाहिए बुद्ध को परसन करने के लिए हर बुद्ध बार गाई को हरी घास खिलाएं इससे समाज में आपकी साख बढ़ेगी और केरियर से लेकर लवलाई तक में आपको सफलता हासिल होगी करक चंद्रमा आपकी राशी के स्वामी हैं जिनका प्रिय दिन सोमबार माना जाता है अतै करक राशी के लोगों को हर सोमबार सिवलिंग पर जल अरपित करना चाहिए साथ ही चंद्र से समबन्दित सपेद वस्टों का दान करना चाहिए ऐसा करने से आर्थिक परेशानिया दूर होने लगती है सीहा जिन लोगों की राशी शिंग है उन्हें सूर्य देब की पुजा करनी चाहिए इस गरह को परसन करने के लिए परती दिन सूर्य को जल अर्पित करे इस उपाई से उस व्यक्ति को हर छेतर में सफलता हासिल होने लगती है कन्या बुद्ध आपकी रासी के श्वामिगरह है बुद्ध को परसन करने के लिए हर बुद्धवार को पगवान गणेश को दुर्बा अर्पित करनी चाहिए साथ ही इस दिन गणेश जी की विशेश पूजा अर्चना करनी चाहिए माना जाता है नियमित रूप से इनकी पूजा करने पर सभी परकार के गरह दोशों की शान्ती हो जाती है तुला राशी जिन लोगों की राशी तुला है उन्हें शुक्र की पूजा करनी चाहिए शुक्र को परसन करने के लिए शुक्रवार के दिन किसी जरूरत मन्द व्यक्ति को वस्तरों का दान करे ऐसा करने से गरह कमजोर होते हैं विश्यक विश्चक राशी का स्वामी मंगल है उपाई के लिए आपको मंगलवार के दिन हनवान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अरपित करना चाहिए इस दिन मंगल की पिरियवस्तू मसूर की दाल का भी दान करना अच्छा माना गया है धनु राशी जीवन में आ रही बादाएं दूर करने के लिए आपको हर गुरुवार गुरुगरे के निमित दान करम करना चाहिए राशी श्वामी गुरु को मजबूत करने के लिए हर गुरुवार शिवलिंग बच्चने की दाल अरपित करे बेसन के लड़ू का भोग लगाएं मकर राशी आपकी राशी के श्रौमी सणी है जिरे परसंड करना मुश्किल माना जाता है इस राशी के लूगों को शनिवार के दिन निमित तेल और काली उड़त का दाल दान करना चाहिए किसी गरीब को काले वस्तरों, कंबल, आदी का दान करना शुब माना जाता है इस राशिक के स्वामी भी शनिदे भी हैं जिने न्यायधिस का पद पराप्त है इन्हें परसन करने के लिए हर शनिवार को हनुमान चालिसा का पाट करना चाहिए माना जाता है कि भगवान हनुमान की पूजा से शनिदे परसन होते हैं साथ ही शनिवार के दिन आपको सर्सों के तेल का दान करना चाहिए, इससे काम में आ रही अर्चन दूर होती है, मीन, मीन राशी वालों को देव गुरु विरश्वत्ती की विशिश अराधिना करनी चाहिए, गुरु ग्रह को पर्शन कनने के लिए हर गुरुवार, सावत हल्दी और पिले रंग के अन का दान कनना चाहिए, शिवजी को बेशन के लड़ु का भूग लगाना भी फलदाई होता है,